तो एक बहुत ही महत्ति फू Welpen topic और ये विशुतिहाज का था और विशुतिहास की विशेवस्तु मैं जैसा की मैं लगतार आप लोंग की करभा रहा हूं तो उसके अंतरगर्ती topic है औदोगिक क्रांती औदोगिक क्रांती सरप्रथम इंग्लैन्ड में घटी यह प्रश्ण पूछा गया आई-एस का प्रश्ण है और इसी से आप पूरा का पूरा टॉपिक एक समझेंगे है ना टॉपिक वाइज आप एक एक विशेवस्त को जानते भी जा रहे हैं नोट्स बनाकर इनको लिखते भी जाईएगा तो क्या कारण था कि और दोगी करांति वहां के लोगों के जीवन की गुर्वत्ता पर चर्चा कीजिए अब देखें इसमें अब यह प्रश्ण है यह आई-एस के एक्जाम में पूछा जाता है से स्टेट पीसे के इक्जाम में यह पूछा गया प्रश्ण है तो अब इस प्रश्ण को पहले एक बार समझते हैं जब भी कोई टापिक है पहले हमें उसे समझना påड़ेगा और समझने के बाद हम उस पे काम करेंगे तो सबसे पहले इसको समझिए कि इस परस्छन की ढिमांड क्या है नीड क्या है सबसे पहले कह रहा है कि क्या कानण था कि ऑदोगी क्रांथी सरप्रथम इंगलेंड में थ ठीक है इसके बात करन और जो और ओदोगी करण वहां के दाषरान इंग्लैंड के लोगों का जीवन गुड़ता पर चर्चा करिए तो दूसरी दूसरा कॉश्चन ये निकल के आया यानि पहला कोश्चन यहां पे था दूसरा कोश्चन यहां पे था तीसरा कोश्चन तीन कोश्चन है इसमें भारत में बरतमान जीवन गुड़ता के साथ किस प्रकार तुलनी है अब देखे कोश्चन को लिंक कर दिया गया है और दोगी करेंड के से अब आप लोग उपरी तौर पर पढ़ेंगे तो क्या सीख पाएंगे कुछ नहीं सीख रहे हैं किस तरीके से ग्रामीर पलायन हो रहा है किस तरीके से मलिन बस्तियों का निकाल विकास हो रहा है तो कहीं न कहीं पे भारत में बरतमान जीवन गुड़ता के साथ क्या करना है इसको किस प्रकार से तुलनी है इस विसेवस्तू पे भी हमें प्रकास डालना है तो यह एक बहुत important topic है समझने का प्रयास करते हैं सबसे पहला question क्या कारण था कि अधोगी करांती सर्प्रथम है कि क्या है मेरे मेरे हिसाब से आथिनेग आभासा में आप आप लोगं को परिभासित करूं तो देखे इसकी परिभासा बहुत आसान है प्रणाली में ऐसे परिवर्तन आधुनिक ब्यापार प्रणाली में ऐसे परिवर्तन अभी ऐसे परिवर्तन अभी ऐसे परिवर्तन को समझेंगे क्या है ऐसे परिवर्तन जिसने उत्पादन एवं ब्यापार की गती को तीब्र कर दिया गती को तीब्र कर दिया तीब्र कर दिया और दोगी क्रांति और कुछ नहीं बस एक कम से कम टॉपिक के बारे में थोड़ी बहुत जानकर यह आपकी होनी चाहिए यह इसके लिए दूसरा सब्द प्रयोग कर सकते हैं आधुनिक ब्रबांट ब्यापार प्रणाली में ऐसे पर आप्रत्यासित ब्रद्धिकर्दी आप्रत्यासित आप्रत्यासित ब्रद्धिकर्दी ब्रद्धिकर्दी अचानक से इंग्लेंड में एक ऐसी घटना घटी कब गटी 1750 के बाद यानी 1880 के उत्त्रार्द में ऐसी घटना घटी जिस घटना ने इंग्लेंड के ऐसे परिवर इंट्रो देना चाहिए अब ये ऐसा परिवर्तन ये क्या है ये क्या है ऐसा परिवर्तन ये किस तरीके का परिवर्तन है ये परिवर्तन क्या था पहले था घरेलू उत्पादन प्रणाली थी पहले कैसी घरेलू उत्पादन प्रणाली उत्पादन प्रणाली घरेलू उत्प खाना कार खाना उत्पादन प्रणाली ने कार खाना उत्पादन उत्पादन प्रणाली ने प्रणाली बदल गई और कार खाना उत्पादन प्रणाली जब आई आपकी तो कार खाना उत्पादन प्रणाली ने क्या किया उत्पादन और व्यापार को गती प्रदान कर दी अब ये एक नए प्रकार का जो है यहाँ पर अब एक कार खाना क्या है मसीनी करण की बात कर रहे हैं आपे मसीनी करण की मसीनी करण बढ़ गया अब बात ये नहीं है सिर्फ मसीनी करण पर जाने से ओदोगी कृ major हो जाती तो बहुत सरे देश कर लेते हैं translay नहीं है जापान के पास तो ना मसीने थी ना कुछ था ना कुछ था इसके बाद भी अदोगी करंती हुई वहाँ पर बड़े इस तरकी तो अब क्या है इसको भी समझने का मैं आप लोगों को बहुत आसानी करूंगा कि आप इस विसेवस्त को भी आसानी से समझें ठीक है चलिए अब इसे भी समझने का प्रयास करिएगा ये भी बहुत कटिन नहीं है देखें कि आपको बहुत इजी बहुत आसानी से बड़ी विसेवस्त को समझाता चला जाओंगा हो सकता ये टम्स ये कोश्चन मेरे तरीके से समझें तो साइद आप समझ जाएं बहुत इजी है बहुत कटिन नहीं है चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं इसमें पहले तो मैंने आपको अदोगी करांति के बारे में बढ़ाया आपको अदोगी करांति के लिए तीन महत्पूर्ण बिसेवस्तू है तीन चीजे होनी चाहिए किसी भी देश में और दोगी करांति के लिए तीन चीजे होनी चाहिए ये नितान तौर पे और कुछ सहायट चीजे हैं सबसे पहली चीजे उस देश के पास पूंजी होनी चाहिए अब इंग्लेंड में ही या दोगी क्रांति क्यों हुई इसको समझने का इस प्रस्ण का उत्तर देने जा रहा हूं सबसे पहले चीज पूंजी होनी चाहिए बिना पूंजी का कुछ नहीं होता है अब चूंकि इंग्लेंड उस समय उपनेवेशिक समराजवादी सकती के तौर पे था उसने विविन देशों में अपने उपनेवेश बना रखे थे तो ब्यापक किस तर का उसने क्या कर रखा था सोशन कर रखा था और उस सोशन के पैड़ा तो बुलियन बांदी या बाडिज जवादी पॉलिसी कांट से उसके पास पूंजी को उपलब देता थी पहले चिंड दूसरा स्रम चूंकि सस्ता स्रम उपलब देता उसको ही क्रिसी करांती और जुपादी सक्ति थी हुश समय कि ए तो इसको बहुत आसानी से सस्ता स्रम मिल जाता था गिर्मतिया मजदूर के तौर पर कंट्रेक्टर के तौर पर तो स्रम के उपलब स्धता दूसरी इसके पास उपला पूंजी था, स्रम था, तीसरा सबसे बड़ी चीज कच्चा माल, इसके पास कच्चा माल भी था, कच्चा माल था, कच्चा माल ने भी बहुत बड़ा, अदोगी करांती में के लिए तीन चीज़े मिल जाएं किसी भी देश को, तो उस देश में तकनीकी का विकास हो रहा था और यही वो समय था जब यूरोप में पुनर जागरणकाल रिनांसा का टाइम पिरड़ था प्रबोधन का टाइम पिरड़ था तो इसमें बहुत सारे अविश्कार हुए बहुत सारे रेल इंजन भास्प इंजन मसीनी करण तो ऐसे तकनीकी जितना भी उत्पादन करता उतना भी उत्पादन काम होता तो एक बड़े बाजार के तौर पे भी इंग्लैंड के पास एक बड़े इस्तर का बाजार था जिसके कारण से भी इसके कारण से भी यहां पर क्या हुआ दोगी करांती को इसने बल प्रदान किया एक सबसे इंप सरकार सरकार देखो यूरोप में बहुत सारे देश के उस समय ब्रेटन का प्रतिसपर्दी था फ्रांस फ्रांस भी चाहता तो अदोगी करन्ड कर लेता इस्पेन और पूर्टगाल भी चाहते अदोगी करन्ड कर लेते लेकिन फ्रांस में राजनितिक और सरकारी नियंत्रण उस सरकारी नियंत्रण ने वहां पर किसी भी तरीके के आर्थिक गद्विदी को प्रतिबंद सा लगा रगा था तो अनकूल राजनितिक नियंत्रण यह भी एक बहुत बड़ा मुद्दा है तो आप समझ सकते हैं किसी देश के पास पूंजी की उपलब देता स्रम की उपलब से अठार्वी सताबदी के उत्रार्द में अठार्वी सताबदी के उत्रार्द में इंग्लेंड में क्या हो गई और दोगी क्रांती हो गए ते समझ में आ गया क्यों और दोगी क्रांती हुई सबसे पहले इंग्लेंड में और दोगी क्रांती क्यों हुई क्यों ऐसा उत्प का सरकारी तंत्र था जो सरकार थी वो एक सहायक की भूमिका के तौर पे उपस्तित थी एक और चीज एक और चीज है इंगलेंड में गौरोपूर क्रांती हो जिसे रक्त हीन क्रांती के तौर पे भी जानते हैं गौरोपूर क्रांती यहीं से संसत का जन्म होता है पालियमेंट करांती जो होती है इंग्लाइंड में 1688 में उसके पईडाम शुरूप एक मध्यम वर्ग का उदय होता है सामंत वादी वर्ग की जगे पे एक मध्यम वर्ग का उदय होता है और ये मध्यम वर्ग जो था ये ब्यावशाय और ब्यापार पे उत्साह भी रखता था और साहस भी रखता था तो ये मध्यम वर्ग ब्यापार और ब्यावशाय करना चाहता था तो एक उत्साही वर्ग का जन्मुवा उत्साही उद्योगपति और ब् land में हो गई ठीक यह आपके पहले प्रश्चन का उत्तर ठीक अब बात करते हैं आगे बात करते हैं कि British सरकार का उस समय आपको पता ही होगा कि British सरकार की उससे में बहुत सारे उपनेवेज थे बहुत सारे बंदर गाहों में एक आधिकार था एक अच्छी ससक्त नौसेना थी जिस कारण से उसका जो है कहते ना कि सुर्यास्त नहीं होता था अमेरिका तक कभी गुलाम रहा है ब्रिटेन का तो बड़े-बड़े बंदर गाहों में उसकी परिवाहन व्योस था अच्छी नेवी होनी के कारण से और दोगी किंग्लैंड में और दोगी क मतलब क्या है इसका और दोगी करण अभी करण मतलब आ rendre की अजयों वह ञोगार की संभावना में ब्रिठ्धी जहां पर भी होगा रोजगार बढ़ेगा जैंदी रोज गार के लिए लोग यहां पर आएंगे यानि कि लोग एक जैसे यह ओदोगी करण होगा ओदोगी गत्विद्या होंगी प्राइमरी सेक्टर की जगे दो ती एक शेतर जादा एक्टिव हो जाएगा तो यह क्या होगा एक सहरी करण का जन्म होगा सहरी करण का जन्म होगा सहरी करण का मतलब क्या है यहां की जो सुख सुविदाय हो को जन में देगा और दोगी करण से रोजगार में ब्रद्धी होगी जिसके पैडाम सुरूप गाउं से सहरों की तरफ पलाएन बढ़ेगा गाउं से सहरों की तरफ पलाएन बढ़ेगा लोग रोजगार के लिए सहर आएंगे ना गाउं से सहरों की तरफ बलाएन पढ़ेगा है ना तो इससे क्या होगा दो-तीन चीज़े होंगी एक तो जनसंख्या में ब्रद्धी होगी जनसंख्या में ब्रद्धी होगी बड़ी संख्या क्योंकि स्रम के लिए जनसंख्या भी जरूड़ी थे दूसरा सुख सुभिधाओं का भी जन्म होता है तो ऐसे इस्तिती में बरतमान समय अदोगी करांती की बात करते हैं तो अदोगी करांती में उत्पादन में ब्रद्धी हो गई इसके पैडाम सुरूप उत्पादन के ब्रद्धी होनी के कारण से जनसहरी करण और जनसंक्या में प्रत्यासित ब्रद्धी जिसके कार्ण से संपन्य पूंजी पती वर्ग का भी जन्मुआ जो दोगी करण में जुड़े रहे एक संपन्य पूंजी पती वर्ग का भी जन्मुआ पूंजी पती वर्ग का जन्मुआ तो और दोगी गद्विधियों में लगातार जुडाव रखने वाले एक नए वर्ग का जन्म हुआ जिसका नाम था पूंजी पती वर्ग ठीक है पूंजी पती वर्ग का जन्म हुआ इसके अलावा बड़ी संख्या में सहरों में रोजगार मिलना चालू हुआ यह जो संपन्य पूंजी पती वर्ग था इसका जीवन इसतार बहुत अच्छा होता था इसके साथ साथ एक चीज़ और ध्यान में रखेंगे जो यह पूरा का पूरा गाओं से सहरों की तरफ पलायन बढ़ा तो इनके रहने के निवास इस्थान मलिन बस्तियों का भी जन्म ह हुआ गाशाहरों में मलिन बस्तियों का भी जन्म हुआ बस्तियों का भी जन्म हुआ है ना बड़ी संख्या में मलिन बस्तियां बनने लग गई इसके अलावा इंग्लैंड की बात करें तो जब इंग्लैंड में प्रारम में और्दोगी करांती प्रारम हुई थी तो उस सम बात में जब यहां पर दोगी करण हुआ था तो यहां पर जो स्रमिक वर्ग था जो मजदूर वर्ग था उसके साथ पूंजी पती वर्ग ने बड़े इस्तर का शोषण किया समझ रहें तो यहां पर क्या हो गया जब यहां पर जो स्रमिक वर्ग था पूंजी पती वर्ग तो उच्च सुविधा प्राप्त वर्ग था और यह सोसक वर्ग बन गया पूंजी पती वर्ग जो था यह उच्च सुविधा प्राप्त वर्ग था और इसने सोषण किया किसका किया मजदूर वर्ग का सोषण किया तब ही आपने देखा रासिया में एक क्रांटी होती है और आगे चले किसमें सामयवादी विचारदारा को प्रसर दिया जाता जिसमें स्रमिक क्रांटी या मजदूर क्रांटी को भी के ताउर पे जानते हैं तो पूजी पती वर्ग ने एक शोषक काम किया और इसने सुरमिक वर गया निम्ना आय वर्ग के लोगों का इसने क्या किया शोषड करना प्रारम कर दिया इसमें इसतरी बच्चे और इन सब का भी शोषड होता था अब इसको कंपेर करते हैं बरतमान भारत से देखो बरतमान भारत की बात प्रस्ण में आपके दिया गया था ना टॉपिक में था ना कि बरतमान से इसको क्या करना है हमको देखो अब देखो एक बार चलो मैं प्रस्ण में चलता हूं प्रस्ण भी आप लोगं को इसके सासा समझते जाएं कि किस किस चीज का उत्तर आपक बखार जो प्रश्ण की तरफ मैं आगे बढ़ता हूं अब यहां पर देगे किसका किसका अंसर हमने दे दिया यह रहा आपका प्रश्ण पहला क्या कारण था उद्धोगी करन्ती सर्प्रथा इंग्लैंड में घती इसका उद्तर दे दिया गया क्या कारण था आप समझ गए दूसरा कोश्चन है और दोगी करण के दौरान वहां के लोगों के जीवन गुर्टा पर चर्चा करिए मैंने ये भी बता दिया कि जब इंगलेंड में और दोगी करण हुआ उस समय एक पूंजी पती वर्क का जन्म हुआ जो की सोसक चरित रखत था उसने उस समय के स्रमिक वर्क को दबाया उनको जो है पूरी तरीके से सोसित कर दिया इस तरी बच्चों और किसी भी तरीके से अधिकारों की कोई सुरक्षा नहीं हुई तो बड़े इस तरह पे स्रम अप्राप्त करने के लिए जो स्रमिक वर्क था उसके अधिकारों को लेकर किसी भी तरीके की कोई बात नहीं की गई अब अगला कोशन है भारत में बरतमान जीवन कुड़ता के साथ किस प्रकार तुलनी है तो एक तुलना करनी है बरतमान भारत से कि बरतमान भारत में किस तरीके का स्वरूप है तो देखें बरतमान भारत में भी ओदोगी करण हो रहा है है ना और दोगी करण के माद के कारण से एक सहरी केंद्र बन रहे हैं सहर केंद्र बन के निकल रहे हैं सहर क्या बन रहे हैं केंद्र बिंदू बन रहे हैं तो सहरों के केंद्र बिंदू बनने के कारण से सहरों की तरफ क्या हो रहा है पलायन हो रहा है सहरों की तरब क्या हो रहा है पलायन हो रहा है बड़े इस तरब व्यापक इस तरब सहरियों की तरब क्या हो रहा है और जब यह पलायन हो रहा है तो कहां से पलायन हो रहा है गहां से पलायन हो रहा है अभी देख रहा है थे कोई सामने नहीं आया और बेचारे वो सहे के 1000 किलोमीटर की यात्रा करके अपने गाउं पहुंचे चाहते तो यह पूंजी पती जहां है यह सरमी काम करते थे जिन फैक्टरियों में जिन कंपनियों में चाहते हो तो रोक सकते थे है ना ताकि इस्तिती समाने होते ही फिर से काम करने में प्रारम हो जाते लेकिन ऐसा नहीं किया गया तो भारत में भी अदोगी करण है जिसके कारण से सहरी छे सहरी करण बढ़ रहा है सहरी करण के कारण से क्या हो रहा है गाउं से सहरों की और पला हो रहा है मलिन बस्तियां सायद आप लोगों ने देखी हैं नहीं देखी हैं सहरों में कुछ ऐसे केंद्र विंद्र होते हैं जहां पर समाज का सबसे निम्न तपका रहता है यह रिक्से वाले यह जो दिहारी मजदूर यह जुग्गियां बना करके किसी भी तरीके से कच्चे मकान बना करके या फिर इटो को किसी तरीके से बना करके एक ऐसे वातवरण में रहते हैं जहां की वायू बहुत अस्वक्ष होती है जहां पियजल की कोई सुविधा नहीं होती जहां का जीवन निमनिस्तर का होता है बहुत बुरी कंडिशन होती है और जितने भी भारत के महानगर हैं चाहे दिल्ली की बात करें चाहे दिल सबसे निमने तपका रहता है ऐसी कितनी मलन बस्तियां है जो कि आजब पांच जाकर बोग्विक्सित हो घाती हैं तो इन मलन बस्तियों का विकास आज यह जोड़ सकते हैं और 2 गिक करांती से सामयता रखती और 2 क्रांती में भी यहिवा था और मलिन बस्तियों में रहने के लिए ने मजबूर कर दिया यानि कि ग्रामीड पिल पलायन जारी रहा अब एक चीज़ और समझते हैं एक चीज़ और हैं अगला पॉइंट लेकिन कुछ चीजों से और दोगी करांती से सामेता नहीं रखते क्यूं क्यूंकि बरतमान में भार मजदूरी होती थी बड़े इस तरकी लेकिन भारत में ये अब क्या हो गया सम्मिदान ने क्या कर दिया इसे बाल मजदूरी इल्लीगल है बंदूआ मजदूरी इल्लीगल है शोशड के विरुद्ध आपको अधिकार दिया गया है दासप्रथा मानो दूर्वयापार ऐसा कुछ भी नहीं होता है इंगलाइंड में जब अदूगी क्रांती हुई तो दासप्रथा भी प्रिष्लन में था और मानो दूर्वयापार भी होता था मानो को भेचा भी जाता था तो बंदूआ मजदूरी बंदूआ मजदूरी इसके बाद और क्या है आपका महिलाओं के अधिकार महिलाओं के अधिकार अधोगी करांथी के दारान सर्रक्षित नहीं थे लेकिन भारती सम्मीधान ने लिंग के आधार पे सब को बराबर समझा है महिलापूरुस में किसी भी तरीके से कोई विवेद नहीं है समानकार्य के लिए समान बेतन की वेऊस्ता है समान कारे के लिए समान वेतन की वे उस्ता है तो बहुत सारे मामलों में इंगलाइंड में जब अधोगी करांती हुई थी तो वहाँ पर बहुत सारे अधिकार नहीं प्राप्त हुए थे लेकिन बर्तमान भारत में बहुत सरे अधिकार भारती स्रमिकों को प्राप्त हैं है ना तो इनके लिए बहुत सरे कानून बनाए गए हैं जबर्जस्ती बंधुआ मजदूरी नहीं किराई जा सकती है एक कार्य करने के अवदी निर्धारित कर दी गई है कितने घंटे काम होगा काम के बीच में कितना इसके अलावा जो महिला है उनको प्रसूती के समय पे उनके लिए कितना अवकास रहेगा किस तरीके से तो पूरे नियम और मानकों के तहट बर्तमान में भारत में पूरे स्रम कानून है लेवर लाज है उनी के तहट पूरा का भी हैं निशत तोर पर आप साइद इस प्रस्न को समझ गए हो हाँ बचों आर्टिकल Virus श्रमिक कानून बनाएगा और संसत के द्वारा बनाए गए बहुत सारे कानून ये सारे तो निशित तोर पर आप समझ गये होंगे कि अधोगी क्रांति इंग्लैंड में क्यों हुई थी है ना और अधोगी क्रांति के पैडाम सुरूप किस तरीके से क्या-क्या जो प्रस्थी के जो पहलू थे तो मैंने उन जा और इस पॉइंट को लगातार इसी तरीके से कंटिनिवस रखेंगे और लगातार करते रहेंगे ठीक है चलिए अब आप मुझे बताइए